महिने ही यानवा सिन्वार की लोकेशन को ट्रेस कर लिया था और IDF के मताबिक जो है एक टीशू पेपर से सिन्वार की लोकेशन मिली पछले महिने राफा के तेल सुल्तान में एक सुरंग के पास एक टीशू पेपर का टुकड़ा मिला था जिसका DNA टेस्ट किया गया तो उस तलाशी तेस्ट कर दी गई ये वही जग था जाच छे इस्राइली बंदकों को हमास ने मौत के घाट उतार दिया था IDF operations in Hanunis forced Sinwar to flee to Rafa. Last month, Sinwar's DNA was found on a piece of tissue he used. A few hundred meters from a tunnel where six Israeli hostage were brutally executed in Tel Sultan in Rafa. Then, Sinwar fled yet again. और इस्राइली सिना ने जो ये सुरंग से भागते हुए यानवा सिन्वार और उसकी पत्नी का वीडियो जारी किया है. उसमें सिन्वार की पत्नी के हाथ में एक बैग दिख रहा है. काले रंग के इस बैग पर इस्राइली सिना ने दावा किया है कि ये बैग 32,000 अमेरिकी डॉलर की कीमत का है. आइडियाफ के अर्भी भाष्वा के प्रवक्ता लेटिनेंट कर्नल अचिवा एड्रे ने ये दावा किया कि सिन्वार की पत्नी के हाथ में जो बैग था वो हर्मीस बिक्रीन हैंट बैग है और इसकी मार्केट में जो कीमत है 32,000 डॉलर है. इसे लेकर सोशल मीडिया पर बहुत बाते हो रही है क्योंकि गाजा पत्टी में रह रहे लोगों के हालात बहुत ही बुरे और वहाँ पर लगतार अंतराश्ट्री सायोग से लोगों की जरूरते पूरी की जाती रही है और इस बीच में हमाज जो खुद को फिलस्तिनी आं और चले फिलाल इस बिलेटिन में इतना ही बाकी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं न्यूज 18 राजस्तान नमस्कार